लोटस आयर्वदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूँ पल्चौदरी आज हम बात करेंगे आखों के लिए बहुत गंभीर हो सकती है लेजर सरजरी मैं इसके कुछ नुक्सान है वो आपको बता रहा हूँ तो आई शुरू करते हैं आज का वीडियो आखों से जुड़ी बीमारियों के इलाज में सरजरी के अहम भून का है सरजरी के मादन से आखों की रोस्नी बचाने से लेकर के कई गंभीर बीमारियों का इलाज किया जाता है आज के समय में सरजरी के लिए नई नई तक्निकें आ रही हैं लेजर तक्निक से भी आँखों का इलाज सरजरी आसानी से की जाती है लेकिन क्या आप जानते हैं लेजर तक्निक से भली है आँखों का इलाज और आपरेशन आसान हो लेकिन इसकी बज़े से कई गंभीर नु εκ गंभी रोव सकते हैं तो आखों की लेजर कराने के nुकसान क्या है मैं आपको बता रहा हूं हुआ जले जरी का इस्तेमाल आखों की बिमारियों में एलाज के दोरान किया जाता है लेजर तक्निक से आखों की मायोप्या करने और इलाज करने से भी आसानी होती है लेकिन लेजर सर्जरी के माध्यम से मायोपिया हाई प्रोपिया समित कई गंभील बीमारियों में आपरेशन किया जाता है लेजर सर्जरी कई तरह की होती है और आखों की अलग-अलग इस्थिक्तों में इसका इस्तिमाल किया जाता है लेसिक, लेसिक, पियार के समित कई अन्य तरह की आँखों की सरजरी होती है गलत तरीके से सरजरी होने या सरजरी के दौरान होने वले गलतियों के वज़े से कई गमिर नुक्सान भी हो सकते हैं तो लेजर सरजरी के साइड एफेक्ट मैं आपको बता रहा हूँ पहला रोसनी में कमी लेजर सेजरी के बाद मरीज की आँखों की रोसनी पहले की तुला में कम होने का खत्रा रहता है हलनके इस्तिती हर ब्यक्ति में नहीं होती है कुछ लोगों को लेजर सेजरी के बाद इस इस्तिती का सामना करना पड़ सकता है दूसरा धूप से इलर्जी लेजर सर्जरी के बाद मरीज को धूप में जाने पर इलर्जी का सामना करना पड़ता है इस सर्जरी के बाद आँखें धूप के पर समेदन सिल हो जाती है आँखों में सूखापन लेजर सर्जरी के बाद आँखों में सूखापन जैसा समस्या हो सकता है इसकी बज़े से आशु कब बनते हैं और मरीज को गमीर परिशानिया हो सकती चक्कराना कुछ मरीजों को लेजर सर्जरी के बाद चक्करानी के समस्या हो सकती है इसकी बज़े से नजर में कमजोरी आ जाती है इस बार इस इस्थिती के कारण आखों की समिदन सिल्टा बढ़ जाती है लेजर से जड़ी के दोरान गड़बड़ी या किसी भी तरह की गलती के कारण इस तरह के साइड इफेक्ट का खत्रा लेता है हालनकि आखों के लिए लेजर सर्जरी पूरी तरह से सुरच्षित है और प्रभावी होती है इसलिए डॉक्टर की सलह लेकर के जुरूत पढ़ने पर एक्सपर्ट डॉक्टर की देखरेक्ट में ही यह सर्जरी कराई करनी चाहिए लेकिन सर्जरी के बाद मरेजों को जरूरी साथधनियों का ध्यान रखना जरूरी है जैसा डॉक्टर आपको बोले ऑपरेशन के बाद आपको यह खाना है ऐसा आपको रहना है कैसे आपको नहाना है everything डॉक्टर जैसा बोले को बैसा आप फालू करेंगे तो नुक्सान नह को हो सकता है कि मैं ऐसा इसलिए बोला हूं कुछ लोग कि डॉक्टर खिवाद मानते हैं कुछ लोग लापरवई दिखाते हैं जो लापरवई दिखाएंगे उनको नुक्सान जो मैंने बताएं वो हो सकते हैं धन्यवाद